गुड इवनिंग फ्रेंड्स, बात करेंगे आज RAS main English officer batch में क्लास नंबर सिक्स की। हमारा टॉपिक चल रहा है correction of the sentence. Correction of the sentence में इससे पहले हम लोग पाँच क्लासेस कर चुके हैं कि किसी सेंटेंस में एरर कैसे फाइंड आउट की जाती है इस संबंध में। आज की इस क्लास में हम पढ़ेंगे नेक्स्ट कुछ रूल्स और कुछ अच्छे रूल्स और कुछ अच्छे क्वेश्चंस और कुछ एरर कैसे फाइंड आउट की जाती हैं, ये तमाम चीज़ें आज की इस क्लास में हम सीखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज की ये क्लास। आज कुछ स्पेशल रूल के साथ इस क्लास को शुरू करने वाले हैं हम। तो आज का हमारा रूल क्या है, सबसे पहले तो हम रूल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले रूल ये है कि अगर किसी सेंटेंस में कोई प्रीपोजिशन आ जाए, किसी सेंटेंस में कोई प्रीपोजिशन आ जाए और उसके बाद हमें अगर वर्ब लगानी पड़े तो ये वर्ब आईएनजी के रूप में होगी दोस्तों। प्रीपोजिशन के बाद अगर हमें वर्ब लगानी पड़े तो फिर ये वर्ब प्रीपोजिशन के सॉरी प्रीपोजिशन के बाद वर्ब लगानी पड़े तो ये आईएनजी के रूप में होगी। कैसे होगी, यहाँ पर एक एग्जांपल देखते हैं। जैसे अपन बोलते हैं I am I am sorry I am sorry for call you call you so early so early, इस तरह का सेंटेंस है। और यहाँ पर हम लिखते हैं नो एरर। अब ये सेंटेंस का ए पार्ट हो गया, ये सेंटेंस का बी पार्ट हो गया और ये सेंटेंस का सी पार्ट हो गया और ये सेंटेंस का डी पार्ट हो गया। I am sorry for call you so early. अब इस सेंटेंस में हमसे कोई पूछे कि मिस्टेक क्या है, तो हमें यहाँ पर दिख रहा है प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन के बाद जब वर्ब का यूज़ होता है तो फिर ये जीरंड के रूप में होती है, इसलिए ये कॉल नहीं होगा, ये क्या होगा, कॉलिंग होगा। तो I am sorry for calling you so early. Preposition के बाद ये रूल था हमारा कि प्रीपोजिशन के बाद अगर किसी वर्ब का यूज़ होगा तो फिर वो जीरंड के रूप में होगा। तो यहाँ पर प्रीपोजिशन है और इसके बाद वर्ब आएगी तो वो आईएनजी के रूप में आएगी। और भी इसके एग्जाम्पल हो सकते हैं, जैसे अपन कहते हैं she is, she is good, she is good at dance, she is good at dance. मान लो ये सेंटेंस है और अपन इसको इस तरह से लिखते हैं she is good at dance. तो ये सेंटेंस का ए पार्ट हो गया, ये सेंटेंस का बी पार्ट हो गया, ये सेंटेंस का सी पार्ट हो गया और ये डी। अब हमने देखा कि यहाँ प्रीपोजिशन एट है और एट के बाद वर्ब आ रही है डांस, तो ये गलत है, डांस नहीं हो सकता। यहाँ पर हो जाएगा वर्ब डांसिंग, क्योंकि इसको आईएनजी फॉर्म में लिखना पड़ेगा, तो ये वर्ब हो जाएगी डांसिंग। इसी तरह एक सेंटेंस और हो सकता है कि are you not, are you not interested, are you not interested in, in earn money, are you not interested in earn money, तो इन भी प्रीपोजिशन है और इसके बाद ये वर्ब आ रही है, तो फिर ये क्या होनी चाहिए, ये होनी चाहिए earning. Are you not interested in earning money. तो प्रीपोजिशन के बाद जब भी वर्ब का यूज़ होगा वो जीरंड के रूप में होगा। इस रूल को आपको इस तरह से समझना है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट रूल की बात करते हैं। आज का रूल नंबर सेकंड, आज का रूल नंबर सेकंड ये है, आज अपन इसी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी की ही बात बताने वाला हूँ मैं सारी आपको। अब दूसरा रूल ये है कि अगर किसी सेंटेंस में विथ अ व्यू टू, अगर किसी सेंटेंस में विथ अ व्यू टू या फिर ऐसे आ जाए look forwarded to, look forwarded to, look forwarded to, या फिर सेंटेंस में आ जाए एडिक्टेड टू, एडिक्टेड टू, या फिर सेंटेंस में आ जाए अकस्टम्ड टू, अकस्टम्ड टू, या फिर सेंटेंस में आ जाए टेकन टू, टेकन टू। ये जितने भी आपको फ्रेजेस दिखाई दे रहे हैं, ये वाला चाहे ये वाला, इन सब के बाद अगर आप वर्ब लगाएँगे तो आप इस तरह से लगाएँगे, और अगर आप इस तरह से नहीं लगाएँगे तो सेंटेंस में गलती हो जाएगी। यानी कि अगर विथ अ व्यू टू लिखना है और उसके बाद वर्ब लगानी है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी होगा। अगर लुक फॉरवर्डेड टू लिखना है उसके बाद वर्ब लगानी है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी होगा। एडिक्टेड टू है उसके बाद वर्ब लगानी है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी होगा। अकस्टम्ड टू लिखना है उसके बाद वर्ब लगानी है तो वर्ब की first form ING. Taken to है तो उसके बाद वर्ब लगानी है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी का यूज़ होगा। सेंटेंस से इस बात को दोस्तों अपन समझ लेते हैं। चलिए यहाँ पर क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये है कि ही came here, he came here with a view to, with a view to improve, improve, improve की स्पेलिंग गलत होगी दोस्तों यहाँ पर, इस तरह से he came here with a view to improve, improve our condition, improve our condition. मान लीजिए कि ये सेंटेंस है और ये कोई एरर का क्वेश्चन है इस तरह से। अब ये सेंटेंस का ए पार्ट हो गया ये सेंटेंस का बी पार्ट हो गया और यहाँ तक सेंटेंस में हो गया सी पार्ट और ये हो गया डी पार्ट। अब ये कह रहा है he came here with a view to improve our condition, वह यहाँ आया। विथ अ व्यू टू का अर्थ होता है इस दृष्टिकोण के साथ, और लुक फॉरवर्डेड टू का अर्थ होता है किसी काम को करने का मन बनाना। एडिक्टेड टू का अर्थ होता है किसी चीज़ का आदी होना। अकस्टम्ड का अर्थ होता है किसी चीज़ का हैबिचुअल होना या अपने कह सकते हैं अभ्यस्त, अभ्यस्त होना। और टेकन टू किसी आदत में पड़ा हुआ। अब यहाँ पर विथ अ व्यू टू आ रहा है और उसके बाद वर्ब आ रही है इम्प्रूव, तो ये तो फर्स्ट फॉर्म आ रही है, जबकि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई एन जी आना चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों इम्प्रूव गलत होगा, यहाँ पर होगा इम्प्रूविंग। अगर इम्प्रूविंग होगा तो सही होगा। तो यहाँ पर सेंटेंस में करेक्शन है, बस यही हमारा आर एस में टॉपिक है, करेक्शन ऑफ द सेंटेंस, कि सेंटेंस को करेक्ट करना है, जहाँ एरर है वही हमारा आंसर है। अभी फ़िलहाल ये यहाँ से यहाँ तक तो ए पार्ट था, यहाँ से यहाँ तक बी पार्ट था और ये सी पार्ट है। अब ये गलती कहाँ मिली हमने, हमें को, हमको सी पार्ट में मिली, तो हमारा आंसर क्या होगा, सी। जिस पार्ट में अपने को गलती मिलेगी वही हमारा आंसर होगा। ऐसे ही मान लो लुक फॉरवर्डेड टू दिया होता और उसके बाद अगर फर्स्ट फॉर्म है तो गलत है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई एन जी आना चाहिए। ऐसे ही एडिक्टेड टू के बाद भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई एन जी आना चाहिए और अकस्टम्ड टू के बाद भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई एन जी आना चाहिए, टेकन टू के बाद भी। हमने इसका एग्जाम्पल देखा है, इनके भी एग्जाम्पल देख लेते हैं कैसे क्या कुछ बनता है। जैसे कि अगर अपन ऐसे लिखते हैं कि I look forwarded, I look forwarded, I look forwarded to attend, attend your birthday party, I look forwarded to attend your birthday, sorry यहाँ पर फुल स्टॉप नहीं आएगा, पार्टी, और यहाँ नो एरर। इस तरह का कोई सेंटेंस है। तो ये सेंटेंस का ए पार्ट है, ये सेंटेंस का बी पार्ट है, ये सेंटेंस का सी पार्ट है और ये D. I look forwarded to attend your birthday party. तो यहाँ पर देखो लुक फॉरवर्डेड टू आ रहा है ना, तो उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं चलेगी, यहाँ पर आना चाहिए जीरंड, और जीरंड होता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई एन जी, तो यहाँ पर हो जाएगा attending. I look forwarded to attending your birthday party. तो अटेंड के स्थान पर हम क्या लिखेंगे, अटेंडिंग लिखेंगे यहाँ पर। इसी तरह और भी हो सकता है क्वेश्चन, जैसे my friend is, my friend, my friend is addicted to, my friend is addicted to drinking, My friend is addicted to drinking these days, these days, ये इस तरह से सेंटेंस है और ये है इसका नो एरर। अब ये सेंटेंस का ए पार्ट है, ये सेंटेंस का बी पार्ट है और ये सेंटेंस का सी पार्ट है और यहाँ पर एरर फाइंड आउट करनी है। तो हमने देखा कि यहाँ पर एडिक्टेड टू आ रहा है, एडिक्टेड टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई एन जी आ रहा है, इसलिए ये सेंटेंस सही है और सही है तो आंसर क्या होगा, सही है तो आंसर होगा डी, आंसर होगा नो एरर। इस तरह से आपको याद रखना है कि किसी भी सेंटेंस में पीछे चले हम थोड़ा सा, तो आपको याद रखना है कि यहाँ पर सेंटेंस में ये फ्रेजेस आपको दिखाई दें, with a view to, look forwarded to, addicted to, accustom to, taken to, तो इनके बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ किया जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट रूल की बात करते हैं। नेक्स्ट रूल भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी से ही है। कुल मिलाकर आज का जो हमारा कॉन्सेप्ट है ना, वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी है। कहाँ कहाँ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी आएगा, आज अपन सिर्फ इसी कॉन्सेप्ट पर घूमेंगे, इसी कॉन्सेप्ट की बात करेंगे। तो चलिए नेक्स्ट रूल है हमारा क्या। नेक्स्ट हमारा रूल ये है कि अगर सेंटेंस में अवॉइड आ गया, अगर सेंटेंस में पोस्टपोन्ड आ गया, पोस्टपोन जिसका अर्थ होता है स्थगित करना, अगर सेंटेंस में डिनाई आ गया, डिनाई का अर्थ होता है इनकार करना, अगर किसी सेंटेंस में यहाँ पर पोस्टपोन, डिनाई, अवॉइड या वर्थ का यूज़ किया जाए, या सेंटेंस में यहाँ पर इट इज़ नो यूज़ का यूज़ किया जाए, इट इज़ नो यूज़, या यहाँ पर सेंटेंस का यूज़ किया जाए it is no good, it is no good. अगर सेंटेंस में avoid, postpone, deny, worth, it is no good या इट इज़ नो यूज़ हो, और उसके बाद अच्छा एक चीज़ और भी, प्रेफर, प्रेफर भी और डिसलाइक भी, अगर ये चीज़ें किसी सेंटेंस में आती हैं तो फिर आपको किसका यूज़ करना है, आपको सेंटेंस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी का यूज़ करना है। ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी का यूज़ करना है। तो इन क्वेश्चंस को अपन देख लेते हैं कैसे। एक दो क्वेश्चन बता देता हूँ, बाकी आपको समझ में आ जाएगा कि इन सब शब्दों के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी का यूज़ किया जाएगा। जैसे क्वेश्चन है यू शुड, क्वेश्चन क्या है, you should avoid, you should avoid play, you should avoid play on the road, you should avoid play on the road. आपको रोड पर खेलने से अवॉइड करना चाहिए। अब ये सेंटेंस का ए पार्ट है, ये सेंटेंस का बी पार्ट है और ये सेंटेंस का सी और डी। अब यहाँ पर अवॉइड आ रहा है, अवॉइड के बाद क्या आना चाहिए था, जीरंड, तो प्ले यहाँ पर नहीं चलेगा, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर चलेगा playing. You should avoid playing on the road. इसी तरह अगर इनमें से कोई भी होता, जैसे अपन कहते हैं इट इज़ नो गुड, क्या सेंटेंस था, it is no good, it is no good cry over your loss, your loss. अच्छी बात नहीं है कि आपका कोई लॉस हो जाए आप उस पर चिल्लाएं। तो इट इज़ नो गुड के बाद भी अगर वर्ब आएगी तो किस रूप में आएगी, जीरंड के रूप में आएगी, तो फिर क्राइंग नहीं होगा, क्या होगा, क्राइंग होगा। तो ये कॉन्सेप्ट भी जो है हमारा आईएनजी पर भी है। अभी बात ख़त्म नहीं हुई है, आईएनजी पे ही अगला कॉन्सेप्ट भी है हमारा, अगला रूल भी जो है हमारा वो आईएनजी पर ही है। ठीक है दोस्तों, आपको थोड़ा सा मैं अगर रिवाइज़ करा दूं तो पहला जो हमने रूल पढ़ा था वो ये था कि अगर किसी सेंटेंस में प्रीपोजिशन, अगर किसी सेंटेंस में प्रीपोजिशन है और यहाँ पर अगर कोई वर्ब है तो वो किस रूप में होगी, आईएनजी। फिर आपने दूसरा रूल क्या पढ़ा, मैं एक ही शब्द लिखूंगा बाकी आप समझ जाना, with a view to, with a view to, look forward to, taken to, addicted to, इन सब के बाद भी अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी लिखेंगे तभी सही होगा। और तीसरा मैं स्टार्टिंग में ही बता देता हूँ थोड़ा सा आपको, ये अवॉइड, पोस्टपोन्ड वगैरह ये सब जितने भी हैं इनके बाद अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी लिखा जाएगा तभी सेंटेंस सही हो गया, अदरवाइज गलत होगा। और चौथा और लास्ट मैं आपको बता रहा हूँ कि कुछ पजेसिव एडजेक्टिव होते हैं। कौन से एडजेक्टिव होते हैं? पजेसिव एडजेक्टिव। ये पजेसिव एडजेक्टिव क्या होते हैं? आप भले ही इनको याद मत करो कि पजेसिव एडजेक्टिव क्या होता है, ये चीज़ याद मत करो चाहे आप, लेकिन आपको पता होना चाहिए पजेसिव एडजेक्टिव है क्या। जैसे माई, जैसे हिज, जैसे हर, जैसे आर, जैसे योर, ये सब पजेसिव एडजेक्टिव हैं। अब इनके बाद अगर किसी वर्ब की ज़रूरत हो तो दोस्तों वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी ही होगी। कैसे होगी, अभी एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं। जैसे अपने कहते हैं he does not, he does not like, he does not like my come late, उसे मेरा देर से आना पसंद नहीं है। He does not my come late, तो माई आ गया, ये रहा माई। इसके बाद वर्ब आ रही है तो वर्ब सीधी नहीं आ सकती, वर्ब, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी होगी, तो यहाँ पर क्या होगा, he does not my coming late. इसी तरह दूसरा क्वेश्चन है कि I don't like, I don't like, I don't like his tell a lie, tell a lie, मुझे उसका झूठ बोलना पसंद नहीं है। तो हिज, हिज आ रहा है, ये रहा हिज, इसके बाद वर्ब आ रही है टेल, तो ये टेल नहीं हो सकता, ये क्या होगा, टेलिंग होगा। I don't like his telling a lie. तो दोस्तों आज का जो कंसेप्ट था ना वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी के ऊपर था। तो हमने देखा कि प्रीपोजिशन के बाद भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी होगी, with a view to, look forward to, taken to, addicted to, इन सब के बाद भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी का यूज़ होगा। Avoid, postpone, what, deny, dislike, it is no good, it is no use, इन सब के बाद जीरंड का प्रयोग होगा। अदर, इट मीन्स वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी का यूज़ होगा।
Possessive adjective my, his, her, our, your, their, इन सब के बाद भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी का यूज़ किया जाएगा। तो आज की ये क्लास यहीं ख़त्म होती है। आज का कॉन्सेप्ट था वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी। अगले कॉन्सेप्ट के साथ फिर अपन कल मिलेंगे नेक्स्ट क्लास के साथ करेक्शन ऑफ द सेंटेंस के साथ।